भक्तों, जय श्री राम। आज हम सुनाएंगे कल्याण पत्रिका से प्रकाशित gitapress गोरखपुर कल्याण पत्रिका से प्रकाशित श्री हनुमान प्रसाद जी पोद्दार जी के प्रवचन। वो भगवान के बहुत ही अच्छे भक्त थे और उनको भगवान के दर्शन हुए थे, तो उनके उन्होंने भक्ति के कुछ साधन बताए हैं, तो उसको उसका पालन करने से हमें प्रभु की प्राप्ति होती है। वे उनके अनुभव के साधन हैं, तो ये हम आपको बताने जा रहे हैं। इसको आप सुनिए भी और साथ में पढ़िए भी। भक्ति के साधन नित्य लीलालीन भाई जी श्री हनुमान जी प्रसाद जी पोद्दार। भक्ति के साधकों के लिए यहाँ कुछ नियम लिखे जाते हैं। इनमें से जो साधक जितने अधिक नियमों का पालन करेगा उतने अधिक लाभ होगा। असत्य, चोरी, हिंसा, व्यभिचार, अभक्ष्य भक्षण बिल्कुल छोड़ दें। दंभ कभी ना करें। भक्त बनने की चेष्टा करें, दिखलाने की नहीं। कामना का सब तरह से त्याग करें। भजन के बदले में भगवान से कुछ भी नहीं मांगे। अष्ट मैथुन का त्याग करें। पुरुष अपनी विवाहिता पत्नी से और स्त्री अपने विवाहित पति से जहाँ तक हो सके बहुत ही कम सहवास करे। दोनों की सम्मति से बिल्कुल छोड़ दे तो सबसे अच्छी बात है। स्त्री पर पुरुष और पर स्त्री का बिल्कुल त्याग करे। जहाँ तक हो एकांत में मिलना बोलना कभी ना करे। मान की इच्छा न करे, अपमान से घबराए नहीं। दीनता और नम्रता रखे, कड़वा ना बोले, किसी भी बुरा किसी का बुरा ना चाहे, पर चर्चा पर निंदा ना करे और किसी से भी घृणा ना करे। रोगी अपाहिज रोगी अपाहिज अनाथ की तन मन धन से स्वयं सेवा करे। अपने किसी प्रकार की किसी प्रकार की सेवा भरकस किसी से ना करवावे। भरसक सभा समितियों से अलग रहे। समाचार पत्र ज़्यादा ना पढ़े, बिल्कुल ना पढ़े तो और भी अच्छी बात है। भक्तों, ये ऐसा नहीं है कि हनुमान जी प्रसाद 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 पोद्दार समाचार पत्रों से पढ़ने के लिए मना कर रहे हैं, लेकिन उनका कहने का मतलब है कि जब आप पढ़ते हो तो आप उसमें डूब जाते हो, तो इससे भगवान का ध्यान हट जाता है, इसलिए उन्होंने ऐसा कहा है। सबका सम्मान करें, सबसे प्रेम करें, सबकी सेवा के लिए सदा तैयार रहें, तर्क ना करें, वाद विवाद या शस्त्रास्त्र ना करें। भगवान भगवान नाम भक्त और भक्ति के शास्त्रों में दृढ़ विश्वास और परम श्रद्धा रखे। दूसरे के धर्म या उपासना की विधि का विरोध ना करे, दूसरों के दोष ना देखे, अपने देखे और उन्हें प्रकाश कर दे।
माता पिता स्वामी गुरुजनों की सेवा करें, सेवा करें। ये भक्तों मैंने आपको चौदह नियम बताए हैं। अब कल के वीडियो में हम आपको और भी भक्ति के साधन के आपको बताएंगे नियम, जिससे हमें भगवान जी की प्राप्ति बहुत ही जल्दी हो सके। ये श्री हनुमान प्रसाद जी पोद्दार द्वारा बताए गए भक्ति के साधन हैं, जिनको करने से हमें भगवान की प्राप्ति होगी। जय श्री।